फ्लैक रजिस्टर 80286, मशीन स्टेटस वर्ड्स, लास्ट टाइम ने हमने स्टेटस फ्लैक्स किये थे और अपने ये कंट्रोल फ्लैक्स हैं वो किये थे, D0 से D15, अब D16 से D31 तक मशीन स्टेटस वर्ड्स को शो करेंगे, जिसमें D16 बिट शो करती है, P.E. को, P.E. प्रोट प्रोटेक्शन अनेबल, यानि ये फ्लैग 80286 में प्रोटेक्शन मोड में वर्ड करेगा, अगर ये फ्लैग सेट है, तो इसको क्लियर सिर्फ CPU के रिसेट करने पे ही किया जा सकता है, अदर्वाइस नहीं किया जा सकता है, इसमें क्या होगा, अगर ये बिट सेट है, D17 बिट, MP, मोनिटर प्रोटेक्शन अगर ये सेट होती है, उस टाइम पे जो मोनिटर प्रोटेक्शन फ्लैग होगा, वो एलाओ करेगा वेट इंस्ट्रक्शन को, यानि कि जनरेट करेगा एक जो प्रोटेक्शन होगा उसके थुरू वेट इंस्ट्रक्शन, एक्स्टेंशन को, नेक्स्ट है, EM, B18-bit, जो की EM, जो की प्रोटेक्शन एक्स्टेंशन, इम्यूलेटर को शो करती है, अगर ये bit, set होती है, तो इसका मतलब है, कि जो प्रोटेसर, ये तभी set होगी, अगर प्रोटेसर एक्स्टेंशन, एक्सेंशन होगा, तभ ये set होगी, और पर्मिट करेगी EM, प्रोटेसर के EM, इम्यूलेशन को, यानि ताकि CPU Extension कर सके, next है, ts, जो कि task switch को show करेगी, यानि कि कोई भी instruction होगी, उसे switch करेगी, ताक को switch करेगी, अगर ये set होती है, तो जो flag indicate करेगा, कि next instruction, जो extension का use करके generate हो रही है, ये task switch होगा, इसके इलावा, जो 20 से 31 है, ये जो bits हैं, इनका कोई use नहीं होता, इनका use नहीं किया जाता है, और इन चारों का ही machine status word में use कियाता है, ये हमारे machine status word है, और ये जो चार flags है ना, ये additional flag है, additional मदलब 80286 में जादा है, जबकि ये 8086 में नहीं है, 80286 में है, ये extra है, जो कि additional है, additional field है 80286 में flag registers में, तो ये है हमारे machine status word flag register, 80286, thank you, thank you for watching this video, आप और वीडियो के लिए हमाने चैनल learn and grow पे subscribe कर सकते है, thank you